यूपी सरकार के जेल और होंगार्ड मंत्री धरमवीर प्रजापती ने कानपुट जिला कारगार का निरिक्षन किया जेल पहुँचे मंत्री के आगमन को लेकर जेल प्रसाशन ने उनको गौड ऑफ ओनर देने के साथ सुरक्षा के पुकता इंतजाम भी किये निरक्षन के दौरान यूपी सरकार के जेल मंत्री धरमवीर प्रजापती ने का कि सरकार निरंतर जेलों में बंद कैदियों के लिए मानवे समवेदना को देखते हुए उनकी सुख सुविधाओं के लिए प्रयास कर रही है क्योंकि सभी कैदी पेशवर अपराधी नहीं होते हैं हमें रक्षा बंदन पर कैदियों को राखी बांधने वाली बेहनों की सुविधाओं से लेकर नवरात्रों में जेल में बंद बंदियों की फलहार तक की विवस्था सुनिश्चित करने के आदेश दिये थे वहीं इन सब आदेशों के अनुपालन की जाज के लिए हम या निरक्षन करने के लिए आई हैं वहीं यूपी की जेलों में शमता से ज़्यादा कैदियों की संख्या पर जेल मंत्री ने कहा कि यह बात सही है कि जेलों में शमता से ज़्यादा कैदी हैं मगर सब जेल अंग्रेजों के समय की बनाई हुई है हम लोग लगातार नई जेलों के निर्मान और पुराने जेलों में नई बारक बनाने का काम कर रही है वहीं जेल के सुरक्ष वैवस्था के सवाल पर जेल मंत्री ने कहा कि पहले के सरकार में जेल माफियाओं के लिए एशगा थी लेकिन हमारी सरकार आने के बाद इन माफियाओं और अपराधियों को यह मालूम पढ़ गया है कि जेल जेल होती है वहीं इंडिया गडबंदन पर मंत्री ने निशाना साधते हुए कहा कि सब अलग-अलग होकर एक होए हैं आने वाले समय में फिर से दूर हो जाएंगे वहीं ऐसे में सहारा समय समवादा था अनुराख शिवास्तव ने यूपी सरकार के जेल मंत्री धर्मवे प्रजापती से कई मुद्दों पर बात शीत की आईए सुनते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है एक उत्सा बदन का काम भी करता है सभी जेलों में सारदी नवरात्रों का सुरू हुआ तो हमने मोखिं निर्देश दिया फिर लिखित में निर्देश दिया कि जो भी बंदी बरत रहें उनको फलहार की अच्छी से विवस्ता हो सभी बंदी पेशेवर नहीं है अनायास गट गट ना में बड़ी शंक्या में कह दी हैं उनके शाथ मानवी दिर्शिश विवार हो इसके लिए हमने जेलों को कोसल बिकास से जोड़ा हर त्योहर हम अच्छी से मनवा रहें कि परिवार से दूर रहते हैं जब त्योहर आता है तो सब को परिवार की याद तो आती है जब उनका परिवार से दूर है त्योहर अच्छा मनेगा तो साइध हो सकता है वो जादा इतने परिशान परिवार को लेकर हो उसमें तोड़ी कमी आए आज हमने शंबाद भी किया है कह दियो गिशाथ तो जब कनेक्ट किया है उनके परिवार से उनको बताया है कि आपके जेल में आने के बाद आपका परिवार किन परिश्तितियों से बुजाता है तो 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 तौम बंदी भावुक भी हुए आज उन्होंने शंकल भी किया है कि हम जीवन में अगर निया एले के मादनें से बाहर जाएंगे तो दोबारा कोई गलती नहीं करेंगे जिसके कारण ह हम जील में आए परिवार हमारा बाहर संकट में रहें जील के अगर जीला जील की यहां कानपूर की बात करी जाए तो काफी यहां पर ऐसे प्रयास किये जा रहे हैं एक बदलाव को लेकर कैदियों को मानसी क्रोग से तोड़ा मुक्त करने के लिए एक FM की भी सुविदा यह भवान की उनके नीचे जो आसन मनता है वो आसन बना रहें तो अच्छी बात है कैदियों को कुछ स्रम भी मिलना है और वो फाल्तु चर्चा से भी बच रहें और दूसरा सीखने के बाद में जब जेल के बाहर जाएंगे तो बेरोजगार नहीं रहेंगे असल में क्या है कि देखें तो कैदी के ऊपर जिस पर ठपा लग गया बाहर हर बैती रोजगार उसे जल्दी देता नहीं है इसलिए हमने जेलों में कैदियों को कौसल बिकास शैमी से जोड़ने का प्रयास इसलिए किया है कि जब वो बाहर जाएं तो किसी के काम के भरू सुने रहें शैम वो सरोजगार से जोड़ से पें ये प्रयास हमारा है सरोजगार के लिए अगर बात करे जा तो यहां पर कई कैदियों ने हाई स्कूल की और इंटर की परिक्षाओं के लिए भी फॉर्म बारा है क्या उनकी पढ़ाई के लिए कुछ विशेश विवरस्था करी जा है हाँ दोनों बार हाई स्कूल इंटर में 90% हमारे कैदी पास हुए है जिन्हों ने परिच्छा दी उसमें 90% अगर बात करी जा है तो सौ में लगबग 60% होमगार्डों की समय तैनाती 40% जो रिक्तियां है वो अभी खाली है इस पर किसी तरह का विचार हो रहा है उसको पूर्ड करने हैं मुकमंत्री के शंग्यान में है और हमने चर्चों से की है तो यह थे हमारे साथ मंत्री जी जुनों ने सारे सवालों के जवाब सारा समय के कैमरे पर दिये कानपू से वीडियो जनली स्रावी शर्मा के साथ सारा समय के लिए अनुराग शिर्वास्त